Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSA-One course. और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं kruskal algorithm के बारे में। It is used to find the minimum spanning tree in a graph. Minimum spanning tree होता है क्या? बेसिकली एक ग्राफ के अंदर से एक ऐसा ट्री निकालते हैं जिससे सारी सारी वर्टिसेस अभी भी कनेक्टेड हैं, लेकिन अगर हम सारी एजेस का सम लेंगे तो मिनिमम सम आएगा। तो आपको दिख रहा होगा एक वेटेड ग्राफ चाहिए, एक अनडायरेक्टेड ग्राफ और एक ऐसा ग्राफ जिसमें सारे सारे कनेक्टेड कंपोनेंट्स हैं, कनेक्टेड ग्राफ हो बेसिकली, ठीक है। ऐसा नहीं कि आधा ग्राफ यहाँ आधा ग्राफ यहाँ, तब नहीं निकल पाता आप लोगों का Minimum Spanning Tree। आप लोगों का कनेक्टेड वेटेड अनडायरेक्टेड ग्राफ होगा तो आप लोग उसके अंदर Minimum Spanning Tree निकाल सकते हो। और ये हमने देखा था prims algorithm की हेल्प से। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं kruskal algorithm की। ये बेसिकली greedy algorithm के ऊपर बेस्ड है। आप लोगों को इंट्यूटिवली समझ में आएगा कि बेसिकली काम कैसे कर रही है algorithm. मैं आप लोगों को बताता हूँ, फिर आप लोगों को लगेगा कि हाँ यार ये तो ऐसे ही काम करना चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली आप क्या करोगे, आपको पता है कि Minimum Spanning Tree निकालना है, तो Minimum Spanning Tree के अंदर टोटल सम सबसे कम होना चाहिए। तो ऐसा करते हैं ना, वो एजेस चूज करते हैं इसके अंदर से जो कि सबसे छोटी एजेस होंगी, ठीक है। सबसे पहले सबसे छोटी एजेस को चूज कर लेते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पे काम करेगी। आप पहले वो एज चूज करोगे जो सबसे छोटी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सारी सारी एजेस को लेंगे। मैंने यहाँ पर वो एजेस ली और इनको मैंने सॉर्ट कर दिया बाय their weights, ठीक है। तो सबसे छोटी वाली एज होगी, जो सबसे छोटा वेट होगा वो सबसे ऊपर है और सबसे बड़ी वाली एज का वेट सबसे नीचे है। अब हम क्या करेंगे, इनमें से एक एक करके एजेस निकालते चलेंगे और अपने आंसर में डालते चलेंगे उनको। और अगर कोई एज की जरूरत नहीं है, किसी एज की जरूरत अगर नहीं है, जरूरत क्यों नहीं है, क्योंकि उसको डालने से या ना डालने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप लोग उस एज को इग्नोर मार दोगे। ऐसा करते चलोगे करते चलोगे, कब तक करते चलोगे, जब तक कि इसके अंदर v minus one edges नहीं आती। मैं v minus one क्यों बोल रहा हूँ, बेसिकली आप लोगों को पता है ये ग्राफ है, ग्राफ से जब आप इसे ट्री में कन्वर्ट करोगे तो ट्री के अंदर कोई भी लूप नहीं होता। और अगर आप लोगों के पास v vertices हैं और एक ऐसा ट्री बनाना है जिसमें कोई लूप नहीं है, जिससे कि सारी सारी v vertices connected हो, तो उसके अंदर v minus one edges होंगी। ये आप खुद भी प्रूव कर सकते हो। ये बेसिकली आप देख सकते हो कि जैसे मेरे पास ये तीन वर्टिसेस हैं, तो कोई बिना लूप के मेरे पास दो ही एजेस होंगी। अगर मैं तीसरी एज और डालने का ट्राई करूंगा तो वो एक दूसरा लूप बना रही होगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें पता v minus one तक हमें चलना है। अगर हमने v minus one edges इसमें से पिक कर ली तो उसके बाद बाकी सारी एजेस पिक करने की कोई जरूरत नहीं है, और वो v minus one edges जो होंगी वो हमें मिनिमम आंसर ला के दे रही होंगी। अब जरा देखते हैं कैसे काम करते हैं algorithm. तो पहला स्टेप तो ये होता है कि सबसे पहले तो एजेस को सॉर्ट कर लो बाय their weights, उसके बाद एक एक करके निकालते चलो। ए बी को लेके आते हैं। क्या ए बी को लेके आने की जरूरत है? तो हाँ, ए बी को लेकर आने की जरूरत है, क्योंकि अभी तक कुछ भी नहीं डाला हुआ है, कुछ भी कनेक्टेड नहीं है, तो ए बी को हम लेके आ गए और इसका जो आंसर, इसका जो वेट था वन, वो भी हम लेके आ गए। उसके बाद अगली है बी सी। क्या बी सी को लेकर आने की जरूरत है? तो हाँ, लेकर आने की जरूरत है, क्योंकि ये सी को इंट्रोड्यूस करा रहा है और सी अभी तक हमने इंट्रोड्यूस किया नहीं है, ठीक है, और सी अभी तक कनेक्टेड नहीं है, तो बी सी को भी लेकर आ गया और इसका वेट था टू, ठीक है। अगली है ई सी। क्या ई सी को लेकर आने की जरूरत है? हाँ, लेकर आने की जरूरत है, क्योंकि ई को इंट्रोड्यूस करा रहा है, ठीक है। ये मैं कैसे बता रहा हूँ कि लेके आना है कि नहीं लेके आना, इसके लिए हम एक अलग चीज़ का यूज करेंगे which is union find. इसीलिए मैंने आप लोगों को इससे पहले Disjoin set और यूनियन फाइंड बता दिया था, ठीक है। उसका यूज इसके अंदर होने वाला है, देखेंगे कैसे। ईसी को लेकर आगे, हाँ ईसी को लेकर आगे, ईसी का वेट था फोर।
उसके बाद है अगली ए ई, क्या ए ई को लेकर आना है? तो ए ई को लेकर आने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो, आप ए बी को लेकर आ गए, ठीक है, मैं यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ, इसको मैं ब्लैक से मार्क कर देता हूँ। आप पहले ए बी को लेकर आए, उसके बाद आप बी सी को लेकर आ गए, ठीक है, उसके बाद आप ई सी को भी लेकर आ गए। ये ब्लैक का मतलब है ये हम लेके आ चुके हैं। उसके बाद ए ई को लेकर आने की जरूरत है, तो ए ई को लेकर आओगे तो आप खामखा ही इसको लेकर आ रहे हो, क्योंकि ए से ई ऑलरेडी कनेक्टेड है, आप लोगों को दिख रहा है ए से ई आप अभी भी जा सकते हो, तो इस एज की कोई जरूरत है नहीं, तो इसको हम नहीं लेकर आएंगे अपने फाइनल आंसर के अंदर, तो इसको हमने यहाँ पर डिस्कार्ड कर दिया। अगली एज पर चले गए, अगली एज है बी ई। क्या बी ई को लेकर आने की जरूरत है? तो बी ई, बी से ई वाली एज की भी जरूरत नहीं है हमें, क्योंकि बी से ई ऑलरेडी कनेक्टेड है, ठीक है, तो बी से ई वाली एज को भी हम यहाँ पे इग्नोर कर देंगे। अगली एज है सी डी, क्या सी डी को लेकर आने की जरूरत है? तो हाँ, सी डी को लेकर आएंगे क्योंकि डी अभी तक हमारा कनेक्टेड नहीं है इस ट्री में, तो सी डी को लेकर आएंगे और इसका वेट है सेवन। और यहां पर हम रुक जाएंगे। यहां पर हम क्यों रुकेंगे? क्योंकि हमारे पास देख रहे हो एक दो तीन चार पांच, पांच वर्टिसेस हैं, ठीक है, we equals to five, और हमें वी माइनस वन टाइम चलना था, वी माइनस वन एजेस हमारे पास जैसी हो जाएंगे वैसे हम रुक जाएंगे। वी माइनस वन एजेस हो गई, और क्योंकि हम मिनिमम एजेस चूज करते आ रहे हैं तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये यहाँ पर पूरा का पूरा ग्राफ अब कनेक्टेड होगा, ठीक है, और आपको दिख भी रहा होगा पूरा का पूरा ग्राफ अब कनेक्टेड है। हमारे पास ये तीन एजेस जो थी हमने इनको इग्नोर कर दिया, ये वाली एज, ये वाली एज और ये वाली edge. So this is a tree, right, this is a tree, और ये पूरा का पूरा कनेक्ट कर रहा है and this is a minimum spanning tree. और इसका अगर आप सम निकाल लोगे तो आप लोगों का मिनिमम स्पैनिंग ट्री का आंसर भी आ जाएगा सात चार ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, फोर्टीन। तो इस तरीके से हम इसे सॉल्व करने वाले हैं। तो आप देखते हैं कैसे यूनियन फाइंड लगने वाला है इसके अंदर। इससे आगे अगर आप लोगों को ये वीडियो समझनी है तो इससे पहले जो इस प्लेलिस्ट के अंदर जो लास्ट वीडियो थी which is union find या फिर Disjoin सेट, आप एक बार जरा वो देख लेना, उसके बाद आप लोगों को पूरा का पूरा अच्छे समझ में आने वाला है। इसी के लिए वो वाली वीडियो बनाई थी। तो बेसिकली हो क्या रहा है, उसके अंदर आप लोगों के मल्टीपल सेट होते हैं और किसी एलिमेंट को, दो एलिमेंट को हम चेक करते हैं क्या ये दोनों ऑलरेडी एक सेट के अंदर बिलोंग करते हैं। अगर एक सेट से ही बिलोंग करते हैं तो इन दोनों एलिमेंट को दोबारा से आप मत डालो, ठीक है, दोबारा से इंक्लूड मत करो। अगर नहीं करते एक सेट के अंदर तो इन दोनों को एक, इन दोनों के सेट्स को एक सेट में कन्वर्ट कर दो। ये आप लोगों को तभी समझ में आएगा जब आप लोगों को Disjoin सेट और यूनियन फाइंड की चीज़ें पता होंगी लास्ट वीडियो के अंदर। तो वही चीज़ यहाँ पर हमने की हुई है। हमने पहले सबसे छोटा एलिमेंट उठाया ए बी, हमने चेक किया क्या ए बी एक सेट के अंदर है तो ए अपना अलग सेट के अंदर है, बी अपना अलग सेट के अंदर है। हमने इन दोनों को लिया और इन दोनों का यूनियन कर दिया, ठीक है। तो अब क्या होगा, एक सेट के अंदर ए और बी आ गए हैं, राइट। अगला हमने उठाया बी सी, तो ए बी इस वाले सेट के अंदर है और सी अपना कहीं अलग सेट के अंदर, राइट। सी यहाँ पर कहीं अपने अलग सेट में था। हमने क्या किया, सी को बी वाले सेट में डाल दिया। तो अब क्या होगा, ए बी और सी तीनों एक ही सेट के अंदर आ जाएंगे। इसके बाद हमने उठाया ई सी, राइट। तो ई भी अपना कहीं अलग सेट में था, हमने क्या किया, ई को सी वाले सेट में डाल दिया, तो सी इस वाले सेट में था, हमने ई सी को भी इसी वाले सेट में डाल दिया। तो इसीलिए हमारे पास ये A B B C E C ये तीन हो गए, राइट। उसके बाद अगला एलिमेंट आता है ए ई, तो ए भी इसी सेट के अंदर है, ई भी इसी सेट के अंदर है, तो हम बोलेंगे ये दोनों ऑलरेडी एक सेट के अंदर हैं, तो इसीलिए इन दो, इनको दोबारा से इंक्लूड करने की जरूरत नहीं, ये ऑलरेडी आपस में कनेक्टेड है, ठीक है। इसलिए हमें पता चल रहा है ए और ई आपस में कनेक्टेड है, ये एक जा रहा है कनेक्शन, ठीक है।
इसीलिए हमने ई को एक्सक्लूड कर दिया। Then हमने उठाया बी ई, ठीक है, क्योंकि बी ई थी नेक्स्ट एज, ये हमारी बी ई थी, लेकिन बी ई वाला भी ऑलरेडी कनेक्टेड है, बी भी इसी सेट में, ई भी इसी सेट में है, तो इसलिए बी ई आपस में कनेक्टेड है, इसलिए बी ई को भी एक्सक्लूड कर दो इसके अंदर, बी ई को मत लो दोबारा से। अगला आता है सी डी, तो सी तो इस वाले सेट के अंदर है, डी अपना कहीं अलग सेट में था, तो आपने डी को लिया और इसी सेट में डाल दिया, ठीक है। तो अब सी डी वाली एज को भी आपने डाल दिया इसके अंदर। उसके बाद अगला आता है ई डी, तो आपने ई डी को लिया भी नहीं क्योंकि आपके पास ऑलरेडी चार एजेस हो चुकी हैं और पांच वर्टिसेस थी, तो पांच वर्टिसेस थी तो उसके लिए चार एजेस सफिशिएंट है, उतने में ही मिनिमम स्पैनिंग ट्री बन जाएगा। उसके बाद जितनी भी एजेस आएंगे नीचे, जैसे ईडी को हमने इग्नोर ही कर दिया, इसके अलावा जो भी एक्स्ट्रा एजेस होंगी नीचे उन सबको हम इग्नोर कर देंगे, उनका कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो इस तरीके से हमारा Disjoin set यहाँ पर लग रहा होता है और इतने आराम से इस algorithm कर देता है। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हम समझेंगे बाद में, पहले इसका जरा कोड समझ लेते हैं। तो ये रहा हमारा फंक्शन स्पैनिंग ट्री, इसके अंदर हमें नंबर ऑफ वर्टिसेस दे रखी है, उसके बाद एक array list of array list of array list of integers आपको दे रखा है, which is the graph itself. ये ग्राफ है और ये ग्राफ थोड़ा अलग तरीके से यहाँ पर दिया हुआ है आपको, ठीक है। इसके अंदर बेसिकली अगर आप इनपुट देखोगे ना तो इस वेबसाइट के ऊपर आप लोगों को इनपुट कुछ इस तरीके से मिल रखी है कि एडजेसेंसी लिस्ट के फॉर्मेट में मिल रखी है। तो फॉर वर्टिस जीरो आप लोगों को दे रखा होगा कि जीरो से वन तक अगर कोई एज है तो वन दे रखा होगा और साथ में वन के साथ एक और चीज़ दे रखी होगी which is the weight, तो जीरो से वन का वेट मिल जाएगा। उसी के साथ जीरो से अगर सपोज थ्री भी कनेक्टेड है तो थ्री दिया होगा और थ्री के साथ जीरो से थ्री के बीच की एज का जो वेट होगा वो भी दे रखा होगा। तो इसीलिए यहाँ पर array list of array list of array list मिल रहा है हमें। लेकिन इस फॉर्मेट में नहीं चाहिए होता है, हमें चाहिए होता है एक एज, क्योंकि यहाँ पर हमें एज को सॉर्ट करना है, ठीक है। ये एजेस हैं, इन एजेस को हमें सॉर्ट करना है, तो हमें अपना खुद का एक डेटा टाइप यहाँ पर बनाना पड़ेगा। मैं अपनी खुद की एक कस्टम क्लास बनाऊंगा यहाँ पर which is called the edge, और उसके अंदर मैं ये सारी चीज़ें सोर्स, डेस्टिनेशन और वेट रखता चलूंगा और उसी को मैं सॉर्ट भी कर दूंगा फिर ईजिली, ठीक है। देखते हैं वो मैं कैसे कर रहा हूँ। तो मैंने क्लास बनाई है विच इज कॉल्ड एज, इसको हमने इंप्लीमेंट करा दिया कंपेरेबल एज के साथ। तो अब इसके अंदर हम कंपेयर टू मेथड भी डाल रहे होंगे जिसकी हेल्प से आप एज को कंपेयर कर पाओगे। आप बता सकते हो कि एज को किस बेसिस पे कंपेयर करना है दो एजेस को। तो उसके अंदर हमने तीन चीज़ें डाली, सोर्स, डेस्टिनेशन और वेट। हम यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं जिसको हम इस तरीके से इनिशियलाइज भी कर देंगे, तो तीनों वैल्यूज यहाँ पर इनिशियलाइज हो गई हैं। उसके बाद हम अपना कंपेयर टू वाला मेथड भी डाल देंगे और ये बताएगा कि किसी एज को आपको कंपेयर कैसे करना है। तो मैंने यहाँ पर बोल दिया कि इस करंट एज का वेट माइनस उस दूसरी वाली एज का वेट के साथ कंपेयर करो। अगर ये वाली एज का वेट कम है तो आप बोल दोगे ठीक है ये वाली एज छोटी है, अगर इस वाली एज का वेट ज़्यादा है तो आप बोल दोगे ये वाली एज बड़ी है। अगर दोनों बराबर हैं तो यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा जीरो, तो मतलब दोनों बराबर हैं, ठीक है, दोनों एज बराबर हैं। तो इस तरीके से हमारा ये कंपेयर टू वाला मेथड यहाँ पर काम कर रहा है और आपकी पूरी पूरी एज क्लास यहाँ पर इंप्लीमेंट हो रही है। अब देखते हैं कैसे हम इसको यूज़ करने वाले हैं। तो बेसिकली यार आपको याद होगा हम इसके अंदर यूनियन फाइंड मेथड यूज़ करने वाले हैं। यूनियन फाइंड अगेन मैंने कहा था कि लास्ट वीडियो जरूर देख लेना, उसके बाद ही आप लोगों को समझ में आएगा। तो मैं यहाँ पर यूनियन और फाइंड के मेथड्स लिखने वाला हूँ, डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा कुछ फैंसी नहीं हो रहा, मैं डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। और यहाँ पर मैं पाथ कंप्रेशन वगैरह नहीं कर रहा, वरना खामखा लंबा कोड हो जाता है। आप चाहो तो पाथ कंप्रेशन कर सकते हो और यूनियन बाय रैंक भी कर सकते हो, तो उससे आपकी कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी और अच्छी हो जाएगी।
मैंने यहाँ पर वो नहीं किया, सेम कॉपी पेस्ट किया है, यूनियन का कोड ये रहा और फाइंड का कोड ये रहा। इसके बाद डायरेक्टली अपना मेन कोड में चलते हैं। तो क्योंकि ये हमें array list of array list of array list दे रखा है, तो इसके लिए, इससे बचने के लिए मुझे क्योंकि एज की एक लिस्ट बनानी है, एज की एक एरे लिस्ट बनानी है, तो उसको मैं यहाँ पर हैंडल कर रहा हूँ अलग तरीके से। तो उसका पूरा कोड लिखा है मैंने यहाँ पे। तो मैंने एक एरे लिस्ट बनाई है जिसके अंदर एजिस में स्टोर करने वाला हूँ सारी सारी array list of type edge. तो इसके अंदर हमारी सारी सारी एजिस आ जाएंगी। वो कैसे आ रही है, मैं पूरी की पूरी एडजेसेंसी लिस्ट में ट्रैवर्स कर रहा हूँ और हर एक एलिमेंट के लिए मैं चेक कर रहा हूँ कि आ, क्या ये एलिमेंट डला तो नहीं हुआ है ऑलरेडी। बेसिकली एक बहुत छोटा सा तरीका है जिससे हम बस चेक कर पा रहे हैं और फिर फाइनली हमने उस एज को डाल दिया, ठीक है। ये मुझे करना पड़ा क्योंकि इस वेबसाइट के अंदर अलग तरीके से एज दे रखे हैं। आप लोगों को अगर अच्छे से एजेस किसी और फॉर्मेट में दे रखे हैं, सपोज करो आप लोगों को एडजेसेंसी मैट्रिक्स के अंदर दे रखा है, मैट्रिक्स की फॉर्म में अगर आप लोगों को ग्राफ दे रखा है तो उस केस में और ईजिली आप उसको इंप्लीमेंट कर पाओगे, ठीक है। तो बेसिकली आपको कुछ भी करके इस एजिस वाले एरे लिस्ट को बनाना है, वो चाहे आप कैसे भी बनाओ। मैं इस तरीके से एजिस वाले एरे लिस्ट के अंदर एलिमेंट डाल रहा हूँ। तो हमारी फाइनली एरे लिस्ट तैयार है। अब हमें अपना यूनियन फाइंड के लिए पेरेंट वाला एरे, जो मैंने ये पेरेंट वाला एरे बनाया ना, इसको इनिशियलाइज करना पड़ेगा। तो इसको मैंने इनिशियलाइज कर दिया by number of values, number of vertices. उसके बाद इसके अंदर हम हमें पता है पेरेंट वाले एरे के अंदर जीरो से लेकर वी माइनस वन तक वैल्यूज आने वाली हैं, तो वो मैंने वैल्यू भर दी, ठीक है। ये बता रही है कि अभी फिलहाल इस एलिमेंट का पेरेंट कौन सा है। अगेन इसको समझने के लिए यूनियन फाइंड को समझना जरूरी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपनी एजेस को सॉर्ट कर लेते हैं। कलेक्शंस डॉट सॉर्ट मेथड होता है जिसकी हेल्प से आप लोग एजेस को सॉर्ट कर पाओगे। ये एजेस हैं लेकिन टाइप एज, तो मैं इसको सॉर्ट क्यों कर पा रहा हूँ, क्योंकि हमारी एज जो है वो कंपेरेबल को इंप्लीमेंट कर रही है। अगर कंपेरेबल को यहाँ पर इंप्लीमेंट नहीं करती तो हमें यहाँ पर एरर मिल जाता कि आप लोग इसे सॉर्ट नहीं कर सकते। लेकिन मैंने इसे बता रखा है कि सॉर्ट करने के लिए कंपेयर करना दो एलिमेंट को और कंपेयर किस बेसिस पे करना मैंने इसे बता दिया है, तो अब ये इजीली सॉर्ट कर पाएगा इनको, ठीक है। तो हमारी एजेस सारी सारी सॉर्ट हो जाएंगी on the basis of their weight. उसके बाद हमें बस काउंट, मैंने काउंट वेरिएबल बनाया क्योंकि मैं, मेरा जो लूप चलने वाला है ये वी माइनस वन टाइम चलना चाहिए, वी माइनस वन टाइम से ज़्यादा टाइम चलने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। और ये आंसर वाला एरे ये बेसिकली फाइनली आंसर रखेगा अपने अंदर, आंसर की वैल्यू है जिसके अंदर आप लोगों का टोटल सम रखने वाला है। जैसे यहाँ पर इस केस में फोर्टीन आंसर आता, ठीक है। तो ये लूप मैंने चलाया, आप लोगों को दिख रहा होगा, काउंट लेस देन we तक चल रहा है ये, ठीक है। मैंने एक दूसरा वेरिएबल बना लिया आई, और आई आप लोगों का हर इटरेशन में एक एक करके इंक्रीमेंट होता जाएगा। बेसिकली मैं सारी सारी एजेस के अंदर ट्रेवर्स करने वाला हूँ, एक एक करके सारी सारी एजेस को मैं उठाने वाला हूँ। तो मैंने पहली एज उठाई, ठीक है, this is my current edge. उसके बाद आ, मैंने इस करंट एज के सोर्स के लिए फाइंड किया कि इस सोर्स का पेरेंट कौन सा है, इस सोर्स का रिप्रेजेंटेटिव कौन सा है, ठीक है। तो आर एक्स उस नाम से हो गया। फिर मैंने डेस्टिनेशन का रिप्रेजेंटेटिव देखा कि डेस्टिनेशन कहाँ पर है, आर वाई आ गया उसके अंदर। और मैंने चेक किया कि अगर दोनों के रिप्रेजेंटेटिव बराबर नहीं है, मतलब दोनों के दोनों अलग अलग सेट के अंदर है, तो इन दोनों को एक सेट के अंदर लेके आ जाओ। अगर दोनों का रिप्रेजेंटेटिव बराबर है तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, अगली वाली एज को उठाओ, इस एज को इग्नोर कर दो। सेम लॉजिक जो यहाँ पे बताया था वो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है।
उसके बाद अगर दोनों बराबर नहीं है, इसका मतलब दोनों अलग अलग सेट के अंदर है, तो इन दोनों का यूनियन कर दो। तो यूनियन के लिए जो फंक्शन था वो मैंने ऊपर बना ही दिया था, राइट, आप लोगों को याद होगा। ये यूनियन और फाइंड ये दोनों मेथड ही मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर नोट करने वाली है कि जो पी है, ये पी एक आप लोगों का ऊपर एक स्टैटिक वेरिएबल है, जिसकी हेल्प से मैं आप लोगों को यहाँ भी यूज़ कर पा रहा हूँ इसको और यहाँ भी यूज़ कर पा रहा हूँ, ठीक है। इसको एक ग्लोबल स्टैटिक वेरिएबल बनाना पड़ेगा, अदरवाइज आप ऐसे यूज़ नहीं कर पाओगे इसको। अदरवाइज आप लोगों को पास करना पड़ेगा, यूनियन वाले फंक्शन में भी आप लोगों को पेरेंट एरे पास करना पड़ेगा और फाइंड वाले फंक्शन के अंदर भी आप लोगों को पेरेंट एरे पास करना पड़ेगा। उसके बाद यूनियन कर दिया हमने, फिर फाइनली हमने काउंट को प्लस प्लस कर दिया कि ठीक है हमारी एक एज ऐड हो गई है, ठीक है, ये एज ऐड हो गई है तो इसलिए काउंट प्लस प्लस कर दो। और उसके बाद आंसर के अंदर इस वाली एज के वेट को भी इंक्लूड कर दो और फिर फाइनली आप ये आंसर रिटर्न कर दो, ठीक है। तो जो मेन लॉजिक है, जो मेन इसका जो जूस है वो आपका सिर्फ इतने में ही है, ठीक है। आप लोगों ने यहाँ से लेकर यहाँ तक इतने में ही है इसका मेन लॉजिक कि आप लोगों को एजेस को सॉर्ट करना है, फिर एक एक एजेस को पकड़ना है, आप लोगों को उस एज के लिए चेक करना है कि इस एज को डालना भी चाहिए या नहीं डालना चाहिए। कैसे चेक कर पा रहे हो कि आप लोगों ने रिप्रेजेंटेटिव निकाले दोनों के, अगर सोर्स और डेस्टिनेशन रिप्रेजेंटेटिव बराबर नहीं है इसका मतलब इनको इंक्लूड करना चाहिए। इंक्लूड करना है तो आप लोगों ने इस तरीके से यूनियन करके इंक्लूड कर लिया इनको। काउंट प्लस प्लस करके आप लोगों ने बता दिया कि एक एज हमारी और इंक्लूड हो गई है और answer plus equals to get weight करने से आप लोगों ने आंसर के अंदर इस वाली वेट को भी इंक्लूड कर लिया है। और ये आप लोगों का काउंट प्लस प्लस होता रहेगा और ये लूप चलेगा जब तक कि count is less than V। जैसे आप लोगों का काउंट we के बराबर हो जाता है वैसे आप लूप से बाहर आ जाओगे और नीचे जितनी भी एजेस बची होंगी उनको आप इग्नोर कर दोगे, उनका कोई फायदा नहीं है। फाइनली आप आंसर रिटर्न कर दोगे, इसको हम चलाएंगे तो ये वाला कोड यहाँ पर चल जाएगा, ठीक है। तो सेम लॉजिक जो मैंने बताया था आप लोगों को, सेम लॉजिक यहाँ पर चल रहा है। यही होता है हमारा kruskal algorithm, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे जरा बात कर लेते हैं इसके अंदर। तो आप लोगों को दिख रहा होगा सॉर्ट कर रहे हैं हम इसके अंदर। तो सबसे पहले तो यहाँ पर एक फॉर लूप चल रहा है जो कि आप लोगों का we time चल रहा है, तो हमने we note कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे एक सॉर्ट कर रहे हैं और सॉर्ट कर रहे हैं सारी सारी एजेस को। तो जितनी भी एजेस होंगी उनको हम सॉर्ट कर रहे होंगे, तो ई एजेस होंगी तो सॉर्ट करने में लगता है हमारा ई लॉग ई, राइट, ये सॉर्टिंग की कॉम्प्लेक्सिटी होती है। उसके बाद हमारा एक लूप चल रहा है नीचे, आप देख रहे होगे ये काउंट लेस देन we तक चल रहा है कि जब तक काउंट इसका वी से छोटा है तब तक चल रहा है, तो we time चलने वाला है ये। और हर बार कुछ यहाँ पर यूनियन फाइंड ऑपरेशन हो रहे हैं। आप लोगों को पता होगा अगर हम इसके अंदर कुछ भी ऑप्टिमाइजेशन नहीं करते, कोई पाथ कंप्रेशन नहीं करते, कुछ भी नहीं करते, तो आप लोगों का ये ई टाइम चलता है, राइट। लेकिन क्योंकि यहाँ पर ई एलिमेंट्स है, राइट, लेकिन यहाँ पर क्योंकि पाथ कंप्रेशन आप कर सकते हो और अगर आप रैंक बाय रैंक करोगे तो ये कांस्टेंट टाइम में हो जाने वाला है। तो ये ओवरऑल we times आप कह सकते हो इसे कि ठीक है वी की प्लस we. मैं वी क्यों कह रहा हूँ इसे, क्योंकि we time ये लूप चल रहा है और अंदर के ऑपरेशन को मैं मान रहा हूँ कांस्टेंट टाइम है। कांस्टेंट टाइम में कैसे कह रहा हूँ, कह सकता हूँ फाइंड और यूनियन वाले फंक्शन को। ये आप लोगों को अगेन समझना है तो आप पिछली वीडियो देख सकते हो, वहां पे आप लोगों को मैंने बता रखा है कि कैसे ये ऑपरेशन जो यूनियन फाइंड होते हैं ये बहुत बड़े नंबर्स के लिए actually constant number of constant operation ही बन जाते हैं ये, ठीक है। तो वहां से कांस्टेंट बन जाते हैं। तो ओवरऑल ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आती है। इसके अंदर सबसे बड़ी टर्म ये है, तो ई लॉग ई ही इसे हम कह सकते हैं कि big O of E log E इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है। अगेन स्पेस की बात करेंगे तो हम यहाँ पर जितने भी इसके अंदर एजेस हैं उनको हम स्टोर कर रहे हैं, राइट। एजेस को हम इस तरीके से यहाँ पर स्टोर कर रहे हैं। उसके अलावा हम यहाँ पर क्योंकि पेरेंट एरे भी बना रहे हैं, जितनी नंबर ऑफ वर्टिसेस हैं तो वहाँ पर वी भी यूज होने वाला है, तो big O of E plus V यहाँ पर स्पेस यूज हो रहा है।
तो ये आप लोगों की स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आ गई और ये आप लोगों की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी kruskal algorithm यहाँ पर पूरी की पूरी खत्म हो जाती है। इसके बाद मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।